Preamble of the Indian constitution क्या है ये तो हम सभी को ही पता है, लेकिन आज के वीडियो में मैं आपको preamble से जुड़ी कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट बातें बताने वाली हूँ। बेरुबारी केस जो कि 1960 में आया था, उसमें ये फैसला या फिर जजमेंट दिया गया था कि preamble indian constitution का पार्ट नहीं है, लेकिन जो केशवानंद भारती केस 1973 में आया था उसमें बेरुबारी केस का जो जजमेंट था उसको ओवर रूल करके ये बताया गया कि नहीं, preamble कॉन्स्टिट्यूशन का पार्ट है। Further L I C of India case जो कि 1995 में आया था उसमें भी इस सेम जजमेंट को कंटिन्यू किया गया और दोबारा से बताया गया कि no, preamble is an integral part of the constitution. तो अब preamble जो कि कॉन्स्टिट्यूशन का पार्ट है, तो अब बात ये भी आती है कि क्या preamble को amend किया जा सकता है, बदला जा सकता है। तो बिल्कुल preamble को अंडर आर्टिकल 368 amend किया जा सकता है, पार्लियामेंट उसे amend कर सकता है। लेकिन preamble के कुछ ऐसे फंडामेंटल फीचर्स हैं या फिर जो चीज़ें कॉन्स्टिट्यूशन के बेसिक स्ट्रक्चर का पार्ट है उसको amend नहीं किया जा सकता है, उसको बदला नहीं जा सकता है। अभी तक हम सबको ही पता है कि preamble को सिर्फ एक बार amend किया गया है through the forty second constitutional amendment act 1976 और, और इस अमेंडमेंट के थ्रू तीन वर्ड्स कॉन्स्टिट्यूशन में जोड़े गए थे जो कि है सेक्युलर, सोशलिस्ट एंड इंटीग्रिटी। बहुत सारे लोग भूल जाते हैं कि इंटेग्रिटी वर्ड भी इसी अमेंडमेंट के थ्रू जोड़ा गया था, तो उनको खाली याद रहता है socialist and secular. That's it for today's video. Bye.